शेर की तरह दहारती हुई उग्गी आवाज साड़े तीन सब्तकों में फर्राटे से दौरती है मुर्कियां, गमक, नींड और छूट की ताने उनकी गायकी की खासियत है उनके सुरों का जादू कृष्ण की मूरली की तरह है जिसे सुनने वाले सुध बुध बिसरा देते हैं उन्हें जानने वाले उन्हें रसराज कहते हैं हमारे दौर में बहुत कम संगीत कार ऐसे हैं जिनका संगीत आपको आध्यात्म से जोड़ सकता है संगीत मार्तंड पंडित जस्राज ऐसे ही गायक है पंडित जस्राज का जन 28 जनवरी 1930 को हर्याना के हिसार में हुआ था उनके घराने को मेवाद घराना या मेवाती घराना कहते हैं हाला कि पंडित जस्राज का बचपन हैदरबाद में बीता पिता पंडित मोती राम शास्त्रे गायक थे जसराद जब तीन साल के थे तभी से पिता ने उनमें सुर्ज संस्कार डालना शुरू कर दिया ये बात 1934 की है जसराद जी तब 4 साल के हो चुगे थे हैदरबाद में पिता पंडित मोती राम का एक कॉंसर्ट होना था और उसी कॉंसर्ट में पंडित मोती राम जी को हैदरबाद के निजाम नवाब उस्मान अली खां के दर्बार में दर्बारी गायक भोशित किया जाना था लेकिन तो भागे से कॉंसर्ट से 5 घंटे पहले उनका देहान थो गया पिता की गुजर जाने के बाद बालक जसराज की तालीम की जिम्यदारी ली उनके बड़े भाई पंडित मनिराम जी ने उन्होंने बच्पन में जसराज जी को तबला सिखाया मंजले भाई पंडित प्रताप नारायन भी शाक्त्रे गायक थे उन्होंने जसराज जी को तबला सिखाया और अपने साथ संगत पर ले जाना शुरू कर दिया साथ साल के उम्र में जसराज जी तबला लेकर स्टेज पर उतर चुके थे धीरे धीरे तबले पर उनका हाथ काफी अच्छा हो गया पंडित जसराज अपने एक इंटर्वी में बताते हैं कि एक बार जाने माने कायक पंडित कुमार गंधर्व की लाहोर रेडियो स्टेशन में एक रिकॉर्डिंग थी रिकॉर्डिंग के दूसरे दिन कुमार जी की गाईकी को लेकर पंडित अमरनात और जसराज जी के बड़े भाई के बीच कुछ चर्चा चल रही थी जसराज जी ने उस चर्चा में अपनी राय देने की कोशिश की तो बड़े भाई से तीखी जिल्की मिली गोले जसराज तुम मरा हुआ चमडा बद जाते हो तुम्हें रागदारी का क्या पता इस बात से जसराज जी को काफी धक्का लगा लेकिनू बताते हैं कि अगले ही दिल से बड़े भाई ने उनकी गाईकी की तालीम शुरू कर दे जसराज जी ने प्रतिग्या ली कि जब तक गाना सीख नहीं लूगा तब तक बाल नहीं कटवाउनगा और साथ साल तक उपने बाल नहीं कटवाईगा आखिरकार बाल तब कटवाई जब All India रेडियो में उनकी पहली रिकॉर्डिंग हुई उस रिकॉर्डिंग में उन्होंने राग कौसी कधणा गाया था जसराज बचपन में गजल गाई का बेगम अक्तर की आवाज के बड़े मुरीद थे वो खुद बताते हैं कि स्कूल जाते समय रास्ते में एक रेस्टरौ पड़ता था वहाँ बेगम की एक ही गजल चलती रहते थी दीवाना बनाना है तो दीवाना बना दे वर्या कहीं तकदीर तमाशाना बना दे ये गल्दन सुनकर जस्राज देवाने हो गए और उन्होंने पक्ता कर लिया कि गाना ही गाना है ये 1960 का किस्सा है जब पट्याला गराने के जाने वाने गायक उस्ताद बड़े गुलाम अली खाँ साहब बीमार पड़े बड़े चस्राज उन्हें देखने गए तो अस्पताल में गुलाम अली खाँ साहब ने कहा कि मेरे शागेड बन जाओ अब इतने बड़े कलाकार से ऐसा ओफर मिलना चस्राज जी को खुशी और आश्चरे तो हुआ लेकिन वो बड़ी विनम्रिता से बोले चाचा जान मैं आपका शागेड नहीं बन सकता ये शायद मेरी तकदीर में नहीं है मैं अपने पिता के संगीत को ही जिन्दा रखना चाहता हूँ जस्राज जी बताते हैं कि ये बात सुनकर खाँ साहब रो पड़े और बोले पेटा तेरे पिता ही थे जो मुझे संगीत की दुनिया में लेकर आए थे खाँ साहब ऐसे तो दिगज गायकों के घराने से थे लेकिन शुरुआत में वो पहलवान थे 1962 में जस्राज जी की शादी हुई जाने माने फ्रद निल्डेशक वी शांताराम की बेटी मधुरा से मधुरा से उनकी मुलाकात 1955 में भी थी जब वी शांताराम जनक जनक पायल बाजे की शूटिंग कर रहे थे पंडे जस्राज को साल 2000 में भारसरकार में पद्ध विभूशन सम्मान दिया पंडे जी ऐसे ही गाते रहे और लोगों की जिंदिगी में संगीत का रज घोलते रहे यही दुआ है शेर की तरह दहारती हुई उग्जी आवाज साड़े तीन सब्तकों में फर्राटे से दौरती है मुर्कियां गमक नीड और छूट की ताने उनकी गायकी की खासियत है उनके सुरों का जादू कृष्ण की मुरली की तरह है जिसे सुनने वाले सुध बुध बिसरा देते हैं उन्हें जानने वाले उन्हें रसराज कहते हैं हमारे दौर में बहुत कम संगीत कार ऐसे हैं जिनका संगीत आपको आध्यात्म से जोड सकता है संगीत मार्तंड पन्डित जस्राज ऐसे ही गायक है जस्राज ही तब चार साल के हो चुके थे हैदरबाद में पिता पंडित मोती राम का एक कॉंसर्ट होना था और उसी कॉंसर्ट में पंडित मोती राम जी को हैदरबाद के निजाम नवाब उस्मान अली खां के दर्बार में दर्बारी गायग भोशित किया जाना था लेकिन तो भागे से कॉंसर्ट से 5 घंटे पहले उनका देहान थो गया पिता की गुजर जाने के बाद बालक जसराज की तालीम की जिम्मिदारी ली उनके बड़े भाई पंडित मनिराम जी ने उन्होंने बच्पन में जसराज जी को तबला सिखाया मंजले भाई पंडित पिताप नारायन भी शाक्त्रे गायक थे उन्होंने जसराज जी को तबला सिखाया और अपने साथ संगत पर ले जाना शुरू कर दिया साथ साल के उम्र में जसराज जी तबला लेकर स्टेज पर उतर चुके थे धीरे धीरे तबले पर उनका हाथ काफी अच्छा हो गया पंडित जसराज अपने एक इंटर्वी में बताते हैं कि एक बार जाने माने कायक पंडित कुमार गंधर्व की लाहोर रेडियो स्टेशन में एक रिकॉर्डिंग थी रिकॉर्डिंग के दूसरे दिन कुमार जी की गाईकी को लेकर पंडित अमरनाथ और जसराज जी के बड़े भाई के बीच कुछ चर्चा चल रही थी जसराज जी ने उस चर्चा में अपनी राय देने की कोशिश की तो बड़े भाई से तीखी जिड़की मिली बोले जसराज तुम मरा हुआ चमडा बद जाते हो तुम्हें रागदारी का क्या पता इस बात से जसराज जी को काफी धक्का लगा लेकिन वो बताते हैं कि अगले ही दिल से बड़े भाई ने उनकी गाईकी की तालीम शुरू कर दी जसराज जी ने प्रतिग्या ली कि जब तक गाना सीख नहीं लूगा तब तक बाल नहीं कटवाओंगा और साथ साल तरक उपने बाल नहीं कटवाई आखिरकार बाल तब कटवाई जब आल इंजिया रेडियो में उनकी पहली रिकॉर्डिंग हुई तुम्हें उन्होंने रा तो दीवाना बना दे वर्ना कहीं तकदीर तमाशाना बना दे ये गलजन सुनकर जसराज देवाने हो गए और उन्होंने पक्का कर लिया कि गाना ही गाना है ये 1960 का किस्सा है जब पट्याला घराने के जाने माने गायक उस्ताद बड़े गुलाम अली खाँ साहब बीमार पड़े पड़े चसराज उन्हें देखने गए तो अस्पताल में गुलाम अली खाँ साहब ने कहा कि मेरे शागेर्ट बन जाओ अब इतने बड़े कलाकार से ऐसा ओफर मिलना जसराज जी को खुशी और आश्चरे तो हुआ लेकिन वो बड़ी विनम्लिता से बोले चाचा जान मैं आपका शागेर्ट नहीं बन सकता ये शायद मेरी तकदीर में नहीं है मैं अपने पिता के संगीत को ही जिन्दा रखना चाहता हूँ जसराज जी बताते हैं कि ये बात सुनकर खां साहब रो पड़े और बोले पेटा तेरे पिता ही थे जो मुझे संगीत की दुनिया में लेकर आए थे खां साहब ऐसे तो दिगज गायकों के घराने से थे लेकिन शुरुआत में वो पहलवान थे 1962 में जसराज जी की शादी हुई जाने माने फिर्द निल्डेशक वीशांताराम की बेटी मधुरा से मधुरा से उनकी मुलाकात 1955 में हुए थी जब वीशांताराम जनक जनक पायल बाजे की शूटिंग कर रहे थे पंडे जसराज को साल 2000 में भारसरकार में पद्न विभूशन सम्मान दिया पंडे जी ऐसे ही गाते रहे और लोगों की जिंदिगी में संगीत का राज घोलते रहे यही दुआ है नमस्ते मेरी रिक्वेस्ट है कि आप रागिरी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे इन वीडियो को लाइक कीजिए और फेस्बुक और ट्यूटर के जरिये भी आप हमसे जूट सकते हैं